नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आज कुछ अन्य प्रश्नों का अभ्यास करते हैं। चैप्टर फोर्थ, कार्बन एवं उसके यौगिकों से संबंधित, जो कि पिछले कुछ वर्षों में विभिन्न बोर्ड परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं और आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो इनको बहुत अच्छे से समझना है, रिवीजन करते रहना है, सॉल्व करते रहना है, ठीक है। देखिए इसमें पहला प्रश्न है, निम्न कार्बनिक यौगिकों का नामकरण कीजिए। तो देखिए इसमें आपको दो पार्ट दिए गए हैं, एक एक नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन है, ठीक है। इनको हम एक एक करके सॉल्व करते हैं। पहला है ये वाला। इसमें सबसे पहले हमारा क्या काम होता है कि हम कार्बन परमाणु की संख्या गिने, कितनी है, कितनी है, एक, दो, तीन, चार। तो चार तो कार्बन परमाणु हो। इसका मतलब है कि ब्यूटेन में से एक H को प्रतिस्थापित करके ये वाला प्रकार्यात्मक समूह जोड़ा गया है। ये प्रकार्यात्मक समूह क्या है, COOH, यानी कि कार्बोक्सिलिक अम्ल का। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक अम्ल के लिए हम अनुलग्न के रूप में क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं ओइक अम्ल या ओइक एसिड। तो ये क्या है, ब्यूटोनोइक अम्ल या फिर ब्यूटोनोइक एसिड। तो ये तो हो गया इसका नाम। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है, यहाँ पर भी सबसे पहले हमको कार्बन के परमाणुओं की संख्या ज्ञात करनी है। तो एक, दो, तीन, यहाँ पर कोई प्रकार्यात्मक समूह तो नहीं लगा है, लेकिन कुछ नई चीज यहाँ पर नजर आ रही है। क्या दिख रहा है यहाँ पर? दो कार्बन परमाणुओं के बीच में ट्रिपल बॉन्ड या त्रिआबंध है ना। ये त्रिआबंध जहां पर लग जाता है इसका मतलब वे क्या होते हैं? वे होते हैं एल्काइन श्रेणी के सदस्य, ठीक है। तो इनको हम क्या नाम देंगे? देखिए कार्बन के तीन परमाणु हैं तो ये तो हो गया प्रोप, ठीक है। अब कार्बन के कौन से परमाणु पर ये आयन समूह जुड़ा हुआ है, ये त्रिआबंध जुड़ा हुआ है, ये है एक पहले परमाणु पर, है ना। तो यहाँ पर हम लिख देंगे वन, और क्या है ये आइन, तो ये बन गया प्रोप वन आइन। इसका नाम इस प्रकार से आप लोग लिख दोगे, ठीक है। अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है आप कैसे प्राप्त करेंगे? इनके लिए आपने रासायनिक समीकरण लिखनी है और एक एक नंबर के प्रश्न में पूछे गए हैं। इसका पहला पार्ट है एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल बनाने की रासायनिक समीकरण, ख है एथेनॉइक अम्ल से एस्टर बनाने की रासायनिक समीकरण और ग है एथेनॉल से एथीन बनाने की रासायनिक समीकरण। इनको भी हम लोग एक एक करके सॉल्व करते हैं। देखिए एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल किस प्रकार से बनता है, ये हमने चैप्टर पढ़ते हुए बहुत अच्छे से किया था। ये हमें क्या बनाना है? एथेनॉल। एथेनॉल का क्या मतलब है? C H three C H two O H, है ना। इससे बनाना है हमें एथेनॉइक अम्ल। एथेनॉइक अम्ल क्या होता है? C H three C O O H, ठीक है। अब ये कैसे बना, इसकी अभिक्रिया कौन से पदार्थों से हुई कि ये एथेनॉइक अम्ल में बदल गया? तो हम क्या करते थे, क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट के साथ में एथेनॉल की क्रिया कराते थे, प्लस ऊष्मा भी देनी होती थी, है। या हम क्या करते थे, एथेनॉल की क्रिया कराते थे अम्लीय पोटेशियम डाइक्रोमेट यानी प्लस ऊष्मा देने पर यह उत्पाद के रूप में निर्मित कर देता है एथेनॉइक अम्ल, ठीक है। तो ये C H three C H two O H क्या होता है? एथेनॉल, ठीक है। और C H three C O O H ये क्या होता है? ये होता है एथेनॉइक अम्ल। तो आप समझ गए किस प्रकार से एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल बदलता है और उसके लिए क्या रासायनिक समीकरण होती है, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। तो देखिए एथेनॉइक अम्ल से एस्टर किस प्रकार से बनाया जाता है।
आप लोगों को एस्टरीकरण अभिक्रिया याद है? हम लोगों ने जो अभ्यास वाला अपना पहला पार्ट किया था ना, उसमें भी एस्टरीकरण अभिक्रिया पूछी गई थी सीधे सीधे, है ना? तो इसका क्या मतलब है? ये एस्टरीकरण जो अभिक्रिया है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न बदल रहा है, प्रश्न का स्वरूप बदल रहा है, लेकिन पूछा तो सेम ही चीज जा रही है, तो इसको तो बहुत अच्छे से सीख लेना है, ठीक है। तो देखिए एथेनॉइक अम्ल यानी कि C H three C O O H, ethanoic अम्ल की जब क्रिया होती है एथेनॉल के साथ में, C H three C H two O H के साथ में, किसकी उपस्थिति में? याद करिए, अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में, ठीक है। जब एथेनॉइक अम्ल और एथेनॉल ने क्रिया की अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में, तो ये उत्पाद के रूप में निर्मित कर देते हैं C H three C double bond O O C H two C H three, ठीक है। और यही क्या होता है? यही होता है एस्टर और एच टू ओ यानी कि जल। तो इनके नाम लिख दीजिए, क्या क्या नाम है? C H three C O O H का क्या मतलब है? एथेनॉइक अम्ल, ठीक है। जबकि C H three C H two O H क्या होता है? ये होता है एथेनॉल। इन दोनों ने क्रिया की अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में और निर्मित कर दिया एस्टर, ठीक है। और इसी को हम बोलते हैं एस्टरीकरण अभिक्रिया। अब अगला प्रश्न करते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न है, एथेनॉल से एथीन बनाने की रासायनिक समीकरण लिखिए। एथेनॉल क्या होता है? Ethanol C H three C H two O H, ठीक है। जब इसकी अभिक्रिया कराई जाती है गर्म सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H two S O four के साथ में, तो ये जल को एथेनॉल में से विस्थापित कर देता है, अर्थात इस एथेनॉल का निर्जलीकरण हो जाता है और ये बन जाता है C H two double bond C H two plus H two O अलग हो गया। इस समीकरण को आप कुछ इस प्रकार से समझ सकते हो। देखो एथेनॉल था सी एच थ्री, ठीक है, सी एच टू, ठीक है, ओ एच, इसने क्रिया कर ली गर्म सांद्र H two S O four के साथ में या सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ में। तो इस गर्म सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल ने क्या किया कि जो ये जल है ना, इसको अलग से विस्थापित कर दिया, ठीक है। अब लेकिन कार्बन को तो अपनी संयोजकता पूरी करनी है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का निर्माण कर लेंगे, उनके साथ में हाइड्रोजन के दो दो परमाणु सिंगल बॉन्ड्स के थ्रू जुड़ जाएँगे, ठीक है, और जो जल का अणु है वह तो विस्थापित हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से एथेनॉल से क्या बन गया, एथीन बन गया। ये क्या है, एथेनॉल है, ठीक है। और इसकी अभिक्रिया हुई है गर्म सांद्र H2SO4 या सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ में, और इसने बना दिया है एथीन, ठीक है। जो ये डबल बॉन्ड है ना, ये कार्बन कार्बन परमाणु के बीच जैसा यहाँ पर नजर आ रहा है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाइए। पहला है एथेनॉइक अम्ल और दूसरा है हाइड्रोजन सल्फाइड। एक एक करके इनकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाते हैं। तो पहले एथेनॉइक अम्ल, आपको पहले तो यही पता होना चाहिए कि एथेनॉइक अम्ल का जो रासायनिक सूत्र है वह क्या होता है। वह होता है C H three C O O H, है ना। ओइक अम्ल मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ा हुआ है, कार्बोक्सिलिक अम्ल वाला प्रकार्यात्मक समूह जुड़ा हुआ है, है ना, C double bond O O H, ठीक है। प्लस कितने कार्बन परमाणु हैं, दो कार्बन परमाणु हैं, तो बन गया एथ और ये बन गया एथेनॉइक अम्ल C H three C O O H. इसके लिए इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना कैसे बनाएंगे? देखिए कार्बन के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु, इनको इस प्रकार से लिख लीजिए। हाइड्रोजन के यहाँ पर कितने परमाणु हैं, ये हो गए तीन परमाणु सी एच थ्री, ठीक है, और डबल बॉन्ड ओ होता है, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों ने लिख लिया ओ, ऑक्सीजन परमाणु, ठीक है। यहाँ पर ओ एच ग्रुप है यानी कि ओ, और ये हो गया एच। अब देखते हैं किस प्रकार से इन लोगों ने अपने अपने इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करी है। कार्बन के पास में होते हैं चार इलेक्ट्रॉन उसके बाह्यतम कोश में, तो ये बना दिया हमने एक दो तीन चार, ठीक है। इस वाले कार्बन के पास भी एक दो तीन चार, ठीक है। हाइड्रोजन के पास में एक एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो एक एक इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से हमने बना दिया, ठीक है। ऑक्सीजन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह, ठीक है। तो हम इसको कुछ इस प्रकार से बना देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, इसको भी बना दीजिए, तो एक दो तीन चार पाँच छह। अब देखिए किस प्रकार से इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग होगी। तो सबसे पहले हाइड्रोजन का संयोजकता कोश पूर्ण करते रहते हैं। तो हमने इस वाले हाइड्रोजन को दो इलेक्ट्रॉन दे दिए क्योंकि इसके पास के ही कोश है और उसमें अधिकतम दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। इसने भी ले लिए और इसने भी इस प्रकार से शेयरिंग कर ली, ठीक है। अब देखते हैं इस वाले ऑक्सीजन के साथ में, तो ये वाला ऑक्सीजन क्या करेगा, इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये इस कार्बन परमाणु से दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ठीक है। इस वाले ऑक्सीजन को देखिए, इसने एक इलेक्ट्रॉन इससे ले लिया और एक इलेक्ट्रॉन इस वाले कार्बन परमाणु से ले लेगा, ठीक है। साथ ही साथ अब ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन परमाणु बच गया, तो ये एक एक की शेयरिंग तो इनसे कर लेगा, तीन ये हो गए, चौथा ये हो गया, ठीक है। तो इसके हो गए, इसका अष्टक पूर्ण हो गया इस प्रकार से, गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, इस वाले कार्बन के कैसे पूरे होंगे, कैसे संयोजकता कोश पूर्ण होगा? तो जिस जिसको इसने इलेक्ट्रॉन दिया है उनके साथ में ये क्या करेगा, साझेदारी तो करेगा, है ना, उनसे इलेक्ट्रॉन ग्रहण भी करेगा, साझा करेगा, ठीक है। तो इसके पास कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, इस प्रकार से इसका संयोजकता कोश भी पूर्ण हो गया। और ये हो गई आपके एथेनॉइक अम्ल की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना, ठीक है। तभी तो ये इस प्रकार से बनता है कुछ, क्या बनता है ये, सी एच थ्री, है ना, सी एच थ्री यानी कि हाइड्रोजन के साथ में इस वाले कार्बन परमाणु ने एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर रखी है। फिर इसने इस वाले कार्बन परमाणु के साथ में भी एक ही इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करी है, लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ में दो इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग हुई है और OH के साथ में एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है। तो इस प्रकार की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना ये आप पेपर में बना सकते हो, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना ये वाली है, ये बना दोगे इतना काफी है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला है हाइड्रोजन सल्फाइड। हाइड्रोजन सल्फाइड क्या होता है, एच टू एस। ये क्वेश्चन भी बार-बार पेपर में पूछा जा रहा है। तो देखिए हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एक होता है क्योंकि उसका परमाणु क्रमांक भी क्या होता है, एक ही होता है, ठीक है। और जो सल्फर है उसका परमाणु क्रमांक 16 होता है, ठीक है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना हो जाएगा, दो आठ छह, ठीक है। तो इसके बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन होंगे। इसको चलिए लिख लेते हैं। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक होता है एक, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो इतना ही रहेगा, ठीक है। वहीं जो सल्फर होता है उसका परमाणु क्रमांक होता है 16, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ और छह हो जाएगा। तो बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो बना लीजिए, इसकी संरचना तो बड़ी ही इजी है। देखिए सल्फर का एक परमाणु है, ठीक है, और इसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, छह इलेक्ट्रॉन्स हैं। एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है। वहीं जो हाइड्रोजन है उसके बाह्यतम कोश में एक ही इलेक्ट्रॉन है और दो हाइड्रोजन के परमाणु हैं, ठीक है। इसको दो इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए अपना संयोजकता कोश पूर्ण करने के लिए, तो ये एक एक हाइड्रोजन परमाणु से एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर लेगा, ठीक है। और हाइड्रोजन के पास तो केवल के कोश है, तो उसको तो दो ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्योंकि के कोश में दो इलेक्ट्रॉन ही हो सकते हैं अधिकतम, ठीक है। तो इस प्रकार से इसकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना कुछ ऐसी बन गई। समझ गए आप लोग इतना? अब बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। हाइड्रोजनीकरण क्या है, इसका एक औद्योगिक अनुप्रयोग लिखिए। देखिए ये जो हाइड्रोजनीकरण है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है, ठीक है। तो ये पेपर में पूछी भी जा रही है, इसको आपने अच्छे से समझ लेना है। देखिए हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया क्या होती है ना, जिसमें असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कौन से होते हैं, जिसमें कार्बन कार्बन परमाणु डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं, ठीक है।
वे पैलेडियम या निकेल उत्प्रेरकों की उपस्थिति में, ये उत्प्रेरक क्या होते हैं? अभिक्रिया की दर को प्रभावित करते हैं, तीव्र या मंद कर देते हैं। अभिकारक या उत्पाद पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है? तो इसकी उपस्थिति में जब हाइड्रोजन जुड़ जाती है असंतृप्त हाइड्रोकार्बनों के साथ में, तो ये निर्मित कर देते हैं संतृप्त हाइड्रोकार्बन, यानी कि कार्बन कार्बन परमाणु के बीच में अब एक सिंगल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है, या फिर एकल आबंध आ जाएगा। तो इसी अभिक्रिया को, इसी प्रक्रिया को हाइड्रोजनीकरण कहा जाता है। तो जो इसका औद्योगिक अनुप्रयोग होता है ना, वह होता है वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाना। हम लोगों ने ये वाला चैप्टर के टाइम पे बहुत अच्छे से समझा था, है ना? तब हमने बात भी की थी कि ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप देख रहे हैं पेपर में पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन को। तो क्या बनाते हैं इससे? वनस्पति तेल से वनस्पति घी का जो निर्माण होता है वह हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया का ही एक अनुप्रयोग है। तो देखते हैं ये क्या अभिक्रिया होती है। देखिए ये होता है वनस्पति तेल। ये जो मैं आर आर लिख रही हूँ, हम लोगों ने बात की थी कि ये क्या होते हैं, एल्काइल ग्रुप्स या एल्काइल समूह, एल्किल समूह, है ना। यहाँ पे C H three, C two H five कुछ भी आ सकता है। एल्किल समूह क्या होते हैं, जो एल्केन में से एक हाइड्रोजन माइनस करके बनते हैं। जैसे मीथेन सी एच फोर होता है, उसका एक हाइड्रोजन माइनस कर दो तो C H three methyl group बन जाता है। उसी प्रकार के कुछ ग्रुप यहाँ पर जुड़े होते हैं। तो ये होता है वनस्पति तेल। जब इसको निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजनीकृत किया जाता है या फिर हाइड्रोजन का इसमें संयोग हो जाता है, तो ये जो कार्बन कार्बन के बीच में यहाँ पे डबल बॉन्ड दिख रहा था, ये बन जाता है सिंगल बॉन्ड, और यहाँ पर जुड़ जाते हैं हाइड्रोजन, ठीक है। और ये वाले तो एल्काइल समूह वैसे के वैसे ही रहते हैं। तो ये तो होता है वनस्पति तेल, इनके नाम भी ऐसे ही लिख देना, ठीक है। वनस्पति तेल मतलब जो सरसों का तेल, मूंगफली का तेल खाना बनाने के लिए यूज किया जाता है ना, वही तेल। और इससे बन जाता है जंतु वसा या फिर वनस्पति घी, जैसे डालडा वगैरह का नाम आपने सुना होगा, है ना। तो उसका निर्माण इसी के माध्यम से होता है। आप समझ गए हाइड्रोजनीकरण क्या होता है, है ना, और इसका हमने औद्योगिक अनुप्रयोग भी देख लिया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने जितने भी प्रश्न किए इस चैप्टर के, पुराने चैप्टर्स के, उनको अच्छे से रिवाइज करते रहिए, एक कॉपी में अच्छे से नोट करते रहिए, सीरियल वाइज उनकी प्रैक्टिस करते रहिए, ताकि पेपर के पहले आप बहुत जल्दी से उनका रिवीजन कर सको।